ईशोरी ने जैसे ही मनिहार की आवाज़ सुनी तो वो मन ही मन भगवान को अपनी गरीबी के लिए कोसने के साथ साथ मनिहार को भी इस वक्त आ धमकने के लिए दो चार मोटी मोटी गाली देना नहीं भूली। इस नासपीटे को भी आज ही मरना था और चार पाँच दिन ना आता तो क्या बिगड़ जाता। कई महीनों से ईशोरी अपनी छोटी बेटी काली को टाल रही थी कि अगले महीने कुंडल दिला देगी। नाश जाए उस आवारा सुमन का, ना वो अपने सुनहरे काले कुंडल काली को इतरा इतरा कर दिखाती, ना काली कुंडल खरीदने की जिद पकड़कर बैठ जाती। काली का भी क्या दोष, बच्ची है बेचारी। ग्यारह साल कोई उम्र है समझदारी दिखाने की। हालांकि घर की हालत उससे छुपी ना थी, लेकिन वो ये समझने के लिए अभी छोटी थी कि पिछले साल बड़ी बहन सावित्री के ब्याह के लिए लिया गया कर्जा अभी तक उतरना भी शुरू नहीं हुआ था और पाँच दिन बाद सावित्री के गौने की रस्म के लिए उसकी विधवा माँ ने किस तरह से पाँच सौ रुपये का उधार जुटाया है। सपने चादर के हिसाब से अपने पैर नहीं फैलाते। ये अलग बात है कि ज़रूरतें हमेशा सपनों के मुंह पर तमाचा मारती हैं। अब ऐसे में अगर काली कुंडल के लिए अड़ गई तो पचास साठ रुपए का चूना लग जाएगा। और काली की जिद, इसकी बात ना मानी जाए तो पूरा गांव सर पे उठा लेगी ये लड़की। मनिहार ने घर के आगे आकर जोर से आवाज़ दी, चूड़ियाँ, कुंडल, बिछुए, बिंदी, लिपस्टिक कुछ लेना है बहन जी? ईशोरी घर से नहीं निकली। हाँ, ये अच्छा तरीका है, घर से निकलो ही मत। काली घर में है नहीं, थोड़ी देर में ये मनिहार नाम की आफत अपने आप दफा हो जाएगी। तभी ईशोरी ने ये देखकर माथा पीट लिया कि काली सुमन के साथ मनिहार के पास खड़ी कुंडल देख रही थी।
अब तो तय था कि अगर नया बखेड़ा नहीं खड़ा करना है तो कुंडल दिलाने ही होंगे। लेकिन तभी बाहर की तरफ बढ़े ईशोरी के कदम काली की ये आवाज़ सुनकर ठिठक गए कि नहीं भैया, कुछ नहीं चाहिए, तुम जाओ। सुमन ने आश्चर्य से और ईशोरी ने गर्व से काली को देखा। बुरा वक्त इंसान को कितना समझदार और संतोषी बना देता है। घर के अंदर ज़रूरतों के बोझ से दबा एक आंसू ज़मीन में छुपने की जगह तलाश रहा था और घर के बाहर एक जोड़ी पलकों की नमी ललचाई नज़रों से पल पल दूर जाते मटकते हुए sunahare kundal देख रही थी। आपको मेरी ये कहानी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।